नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का आपके ही अपने YouTube channel HRI news पर बहुत बहुत स्वागत है। दिन भर की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार सामने निकल के आ रहे हैं, जहां पर चलेंगे पहली बड़ी अपडेट में आप लोगों को बताएंगे जम्मू कश्मीर में भारी बारिश के बीच भी जारी है congressparty की bharatjodoyatra। कई दिग्गज नेता समेत यहां पर पूर्व मुख्यमंत्री हुए हैं शामिल। क्या कुछ है पूरी खबर आगे विस्तार से बताएंगे। इसके साथ ही दिल्ली के जंतर मंतर पर जारी विरोध प्रदर्शन के बीच रेसलर विनेश फोगाट ने मांगा है pm modi से इस्तीफा। इसके साथ ही अखिलेश यादव का मिशन 2024 अभियान, जनता का मूड भांपने यूपी के हर लोकसभा क्षेत्र में जाएंगे। इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग भी bharatjodoyatra के खुलकर के समर्थन में खड़े हैं तो अब इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जय हिंद जय भारत। पहली बड़ी खबर आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, bharatjodoyatra से खबर आ रही है, बारिश के बीच कठुआ से शुरू हुई है bharatjodoyatra। Shiv Sena के नेता संजय राउत हुए शामिल और वहीं पूर्व मुख्यमंत्री भी चले हैं bharatjodoyatra में राहुल गांधी के साथ में। congress की bharatjodoyatra Jammu Kashmir में प्रवेश कर चुकी है। जम्मू कश्मीर में bharatjodoyatra का आज दूसरा दिन है और वहीं कठुआ में बारिश के बीच bharatjodoyatra शुरू हुई। बारिश के बाद भी लोगों में लगातार उत्साह बना हुआ है। कड़ाके की ठंड के बीच बड़ी संख्या में लोग इस यात्रा में शामिल हुए। 26 जनवरी तक यह यात्रा जम्मू रीजन के अलग-अलग जिलों में चलेगी। यात्रा को लेकर के सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी किए गए हैं। बताते चले, bharatjodoyatra को आम जनता के साथ ही साथ यहां पर सहयोगी दलों का भी पूरा समर्थन मिल रहा है। congress के अलावा दूसरे दलों के नेता भी इस यात्रा में शामिल होते हुए नजर आ रहे हैं। जब कठुआ से यात्रा शुरू हुई तो शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के सांसद संजय राउत भी यात्रा में शामिल हुए। संजय राउत भी राहुल गांधी के साथ में पैदल चले। इस अवसर पर संजय राउत ने कहा कि मैं शिवसेना की तरफ से आया हूं, देश का माहौल लगातार बदल रहा है और मैं राहुल गांधी को आवाज उठाने वाले नेता की तरह देखता हूं। उनके समर्थन में भीड़ उमड़ रही है और लोग यात्रा से जुड़ रहे हैं। और वहीं बताते चले, नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला और पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी की अगुवाई वाली bharatjodoyatra के जम्मू कश्मीर में दाखिल होने पर उनका स्वागत करने के लिए भी पहुंचे। इस मौके पर यहां पर पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला ने कहा है कि अगर वह युवा होते तो यात्रा में शुरू से ही congress के नेता राहुल गांधी के साथ में पैदल चलते। और वहीं यात्रा के दौरान राहुल गांधी की तरफ से एक बड़ा बयान आया है। उन्होंने कहा है कि मैं जम्मू कश्मीर के लोगों की पीड़ा को समझता हूं और सिर झुका करके आपके पास आया हूं। ये यहां पर देख सकते हैं, bharatjodoyatra Jammu Kashmir में प्रवेश कर चुकी है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन कर रही रेसलर विनेश फोगाट ने कहा, अगर हम सुरक्षित नहीं तो फिर नहीं पैदा होनी चाहिए बेटियां, pm modi से मांगा है इस्तीफा। खबर बताते चलें, रेसलर विनेश फोगाट ने कहा है कि बृजभूषण सिंह कह रहे हैं कि वह इस्तीफा देंगे, उन्हें इस्तीफा देना ही पड़ेगा। अध्यक्ष को मेरे सामने लाइए, अगर वे दो मिनट मेरी आंखों में आंखें डाल करके बात कर लें तो मैं मान जाऊंगी। इसके साथ ही विनेश फोगाट ने आगे कहा है कि उन्होंने यहाँ पर कई राज्यों की लड़कियों का करियर बर्बाद कर दिया है, अब बाकी राज्यों की लड़कियों का करियर खराब कर रहे हैं। अगर उन पर कार्रवाई नहीं होगी तो हम पुलिस में एफआईआर दर्ज करवाएंगे। यहां पर दोस्तों जानकारी के लिए बताते चलें, दिल्ली के जंतर मंतर पर भारतीय कुश्ती महासंघ के विरोध में रेसलर बजरंग पूनिया, साक्षी मलिक ने यहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह को यहां पर पद से हटाने के विरोध में पिछले दो दिनों से विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, अखिलेश यादव का मिशन 2024 अभियान जनता का मूड भांपने यूपी के हर लोकसभा क्षेत्र में जाएंगे। लोकसभा चुनाव से पहले जनता का मूड भांपने व अपनी बात मजबूती से पहुंचाने के लिए खुद अखिलेश यादव मार्च से पूरे प्रदेश को मथेंगे। उनकी योजना सभी 80 लोकसभा संसदीय क्षेत्रों में अपने कार्यकर्ताओं को एकजुट करने की है। अखिलेश यादव शिवपाल यादव के साथ में तमाम मुद्दों पर रणनीति बना रहे हैं। इसमें आरक्षण, जातीय जनगणना व अन्य सवालों पर जेल भरो आंदोलन शुरू करने की तैयारी, पार्टी संगठन का पुनर्गठन और सपा प्रमुख के प्रदेश व्यापी दौरे भी शामिल हैं। पार्टी की योजना पहले संगठन को नए सिरे से गठन करना है। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले खुद अखिलेश यादव मोर्चा संभालते हुए नजर आएंगे। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, यह बीजेपी की विदाई यात्रा का समय, विकास यात्रा का नहीं। कमलनाथ ने शिवराज सरकार के चुनावी अभियान पर कसा है तंज। खबर बताते चलें क्या कुछ है पूरा मामला। मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष कमलनाथ ने राज्य में चुनाव से पहले शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व वाली बीजेपी सरकार के द्वारा विकास यात्रा शुरू करने पर उन्होंने तंज कसा है और कहा है कि अब समय विकास यात्रा का नहीं बल्कि बीजेपी की विदाई यात्रा का है। उन्होंने आरोप लगाया है कि बीजेपी सरकारी खर्च और प्रशासन की मदद से पार्टी का प्रचार करने निकल रही है। बीजेपी को विकास नहीं हिसाब यात्रा करनी चाहिए। इसमें वहां मध्य प्रदेश की जनता को अपने 18 साल के कामों का हिसाब दे। इसके साथ ही पूर्व सीएम कमलनाथ ने आगे कहा है कि प्रदेश की जनता भाजपाई विकास की सच्चाई को जान गई है। अब समय विकास यात्रा का नहीं बल्कि बीजेपी की विदाई यात्रा का है। इसके साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का भाजपा पर बड़ा हमला, कहा बीजेपी की एकमात्र चिंता चुनाव है, लोगों की समस्याएं नहीं। जी हां दोस्तों, खबर बताते चलें, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा है कि इसकी एकमात्र चिंता यह है कि चुनाव कैसे जीते जाएं, न कि जनता की समस्याओं का समाधान कैसे हो। उन्होंने कहा है कि देश मुद्रास्फीति और बेरोजगारी का सामना कर रहा है, आर्थिक हालात लगातार खराब हो रहे हैं। खड़गे ने आगे कहा है कि कन्याकुमारी से कश्मीर तक की bharatjodoyatra में कांग्रेस तमाम मुद्दों को उठा रही है और विभिन्न पृष्ठभूमि और पेशे के लोग यात्रा में शामिल हो रहे हैं। और इसके साथ ही खड़गे ने कहा है कि यात्रा की सफलता देख करके भाजपा डर महसूस कर रही है, उसका कांग्रेस के खिलाफ कुछ ना कुछ बोलना जारी है। ये यहाँ पर जमकर के बरसे हैं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भाजपा पर। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, मायावती के बाद अब भाजपा के ही पूर्व कैबिनेट मंत्री ने उठा दिए हैं ईवीएम पर सवाल। क्या कुछ है पूरा मामला, खबर बताते चलें। लोकसभा चुनाव के लिए सभी राजनीतिक दलों ने अभी से ही अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं। इसी कड़ी में समाजवादी पार्टी के नेता और भाजपा सरकार में कैबिनेट मंत्री रह चुके स्वामी प्रसाद मौर्य ने जबरदस्त तरीके से ईवीएम को घेरा है और भाजपा पर हमला किया है। आप लोगों को बताते चलें, स्वामी प्रसाद मौर्य ने सपा कार्यकर्ताओं में आने वाले चुनाव को लेकर के जोश भरने का काम किया एक बैठक के दौरान और कार्यकर्ताओं को चुनाव में कमर कस करके तैयार रहने को कहा है। इस दौरान उन्होंने बीजेपी पर जमकर के निशाना साधा है। सपा के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने बीजेपी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा है कि बीजेपी की सरकार में पूरे देश की अर्थव्यवस्था खतरे में आ चुकी है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी की सरकार देश में ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह देश की सभी सरकारी कंपनियों को बेचे जा रही है, लोगों की नौकरियां छीन रही है, युवाओं को बेरोजगार बना रही है। उन्होंने छुट्टा पशुओं को लेकर के भी प्रदेश सरकार को आड़े हाथों लिया है और कहा है कि छुट्टा पशुओं का कहर किसानों की फसलों पर टूट रहा है, जिससे किसान बहुत ज़्यादा परेशान है। जीएसटी ने व्यापारियों को परेशान करके रख दिया है, इसलिए बीजेपी से लोग अब काफ़ी परेशान हैं। उन्हें अब समाजवादी पार्टी अपने साथ जोड़ रही है। और इतना ही नहीं, स्वामी प्रसाद मौर्य से जब ईवीएम को लेकर के सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि जिन देशों में ईवीएम की शुरुआत हुई थी, जब वहां पर जनभावना को देखते हुए ईवीएम को बंद कर दिया गया तो फिर भारत में ईवीएम का प्रयोग आखिर क्यों हो रहा है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भारत में भी चुनाव आयोग को चाहिए कि जनभावना की मांग पर ईवीएम बंद करके बैलेट पेपर से चुनाव कराए जाएं, क्योंकि इंडिया में पेपर से चुनाव ज्यादा सही है, ईवीएम में गड़बड़ियों की आशंका भी बनी रहती है। यह कहना है सपा के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य का। दोस्तों, आप लोगों की क्या कुछ राय है, आप लोग भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोग ईवीएम के जरिए वोटिंग के समर्थन में हैं या फिर बैलेट पेपर के जरिए। आप लोग अपनी राय जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
आरजेडी अब बिहार के बाहर आजमाएगी अपनी किस्मत, किया है नागालैंड में चुनाव लड़ने का बड़ा ऐलान। नागालैंड विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा हो गई है और इसके साथ ही सभी राजनीतिक दलों ने चुनावी दंगल के लिए अब कमर कस ली है। कई क्षेत्रीय दल भी इस बार का विधानसभा चुनाव लड़ेंगे और बताया जा रहा है कि राष्ट्रीय जनता दल यानी कि आरजेडी भी नागालैंड का विधानसभा चुनाव लड़ेगी। प्राप्त जानकारी के अनुसार आरजेडी 11 सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। प्रत्याशियों के प्रचार के लिए खुद यहां पर तेजस्वी यादव नागालैंड जाएंगे। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।